नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। और आज मेरे पास है तीन मोबिल। ये है गल्फ का प्राइड और ये है एक्टिवा का कैस्ट्रोल और यहाँ पे है हीरो का फोर्टी प्लस। आइए देखते हैं तीनों में क्या अंतर है दोस्तों। तीनों में मैं डिफरेंस बताऊंगा, प्राइस में क्या अंतर है, ठीक है, और आपको कौन सा परचेज करना चाहिए, आपके बाइक के लिए कौन सा बेस्ट रहेगा और जो भी डिटेल रहेगा चलिए आगे वीडियो में देखते हैं। तो वीडियो में एंड तक पूरा ज़रूर बने रहिएगा और हमारे चैनल में नया चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए।
गल्फ का प्राइड काफ़ी ज़्यादा चलती है, इसका एक्टिवा का कैस्ट्रोल इसका भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है मार्केट के अंदर। फोर्टी प्लस हीरो का इसका भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। तो तीनों का तीनों लगभग लगभग गाइस टक्कर वाला मोबिल है। तो आइए देखते हैं तीनों में कौन सा सबसे बेस्ट रहेगा और कौन सा आपको डलवाना चाहिए, किस टाइप के बाइक में डलवाना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पे gulf Pride की बात करते हैं। यहाँ पे देखने को हमें मिलता है, जब हम पीछे की ओर देखते हैं गाइस, यहाँ पे जो एम आर पी है तीन सौ चालीस रुपये का एम आर पी हमें देखने को मिलता है। <clears throat> gulf Pride जो होता है नौ सौ एम एल ए का है और gulf Pride जो होता है गाइस ये हेवी सी सी वाले इंजनों में आप डलवाओ तो अच्छा रहेगा। तीन सौ बाईस रुपये का Activa Castrol का एम आर पी है। नेक्स्ट यहाँ पे फोर्टी प्लस का जो एम आर पी है वो है दो सौ साठ रुपये का। <clears throat> यहाँ पे देखने को हमें मिलता है प्राइस का अच्छा खासा अंतर। सबसे ज़्यादा प्राइस है आपका gulf Pride का, नेक्स्ट प्राइस है Activa Castrol और सबसे कम दाम है आपका फोर्टी प्लस हीरो का। gulf Pride में हम अगर देखते हैं ध्यान से तो हमें एक बार कोड स्कैनर देखने को मिलता है, जिसे स्कैन करके हम पता कर सकते हैं ये ओरिजिनल प्रोडक्ट है या फिर डुप्लीकेट प्रोडक्ट है। नेक्स्ट यहाँ पे Activa Castrol में भी पीछे के साइड में एक बार कोड स्कैनर दिया गया है, इससे आप पता कर सकते हैं ये ओरिजिनल है या फिर डुप्लीकेट। नेक्स्ट यहाँ पे हीरो फोर्टी प्लस, इसमें हमें कोई भी बारकोड स्कैनर देखने को नहीं मिलता है और मार्केट के अंदर हीरो फोर्टी प्लस का डुप्लीकेट बहुत ही कम है, ना के बराबर लगभग लगभग है। दोस्तों आपको अगर ओरिजिनल पता करना है तो डब्बे को एकदम अच्छे से देखिए, डब्बा जो होगा एकदम फ्रेश एंड क्लीन कंडीशन में एकदम चमचमाते हुए आपको दिखाई पड़ेगा। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं हम लोग कि आपको कौन से बाइक में कौन सा मोबिल डलवाना चाहिए ताकि आपके गाड़ी के लिए बेस्ट रहेगा। मैं सजेस्ट करूंगा, मेरे सजेशन के हिसाब से, मेरे ओपिनियन के हिसाब से दोस्तों, gulf Pride जो है वो महंगे सी सी वाले बाइकों में, जैसे कि आपका डेढ़ सौ सी सी का बाइक है, दो सौ सी सी का बाइक है, रेसिंग वाला बाइक है, तो उस बाइकों में आप गल्फ का प्राइड डलवाइए, बेस्ट रहेगा, माइलेज वाइज भी काफ़ी बढ़िया रहेगा। दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं Activa Castrol की। तो Activa Castrol जो है गाइस एक सौ दस सी सी वाले बाइकों में डलवाना ज़्यादा बेस्ट माना जाता है। लोग कस्टमर जो होते हैं सेटिस्फाइड होते हैं और बोलते हैं कि हाँ एक सौ दस सी सी वाले बाइकों के लिए Activa Castrol काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, अधिकतर डिमांड भी ज़्यादा है भाई, ठीक है, इसलिए मैं बता रहा हूँ।
नेक्स्ट दोस्तों Hero forty plus, Hero forty plus आप स्कूटी में डलवाइए। अधिकतर कस्टमर जो आते हैं स्कूटी में हीरो फोर्टी प्लस ही ज़्यादा डलवाना पसंद करते हैं। रीज़न ये है कि हीरो फोर्टी प्लस जो होता है पत, हल्का पतला मोबिल आता है, पतला होता है तो आपका स्कूटी में जल्दी मोबिल चढ़ा देगा, ठीक है, जिसके कारण आपका स्कूटी जो है अच्छा पिकअप देगा, अच्छा माइलेज देगा और आपका इंजन भी ज़्यादा हीट वगैरह नहीं होगा, मतलब पूरा अच्छा से चलेगा। आप gulf Pride वगैरह भी डला सकते हो, लेकिन फोर्टी प्लस जो स्कूटी के लिए बेस्ट है। और जाते जाते एक बात, तीनों में कौन सा बेस्ट है और किसका बिक्री ज़्यादा है, तो दोस्तों देखिए कस्टमर का बिक्री के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, जो अधिक डिमांड है वो है Activa Castrol का। बाकी बात तीनों मोबिल बेस्ट है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। जय हिंद, जय भारत।